हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो सीरीज़ बहुत अच्छी लग रही होगी। पिछले स्टेप के अंदर हमने कीबोर्ड इंटरेक्शन यूज़ करते हुए ये देखा था कि snake को मुसलसल एक डायरेक्शन में कैसे मूव करवाते हैं, तो हमने उसके लिए एक्स वेलोसिटी और वाई वेलोसिटी इस्तेमाल किया था। इस स्टेप के अंदर हम कुछ यूनिक करने जाएंगे। वेट फॉर इट। यस, हम ये देखेंगे कि walls की collision को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और हम snake को किस तरीके से स्क्रीन पे ही रखेंगे और स्क्रीन से बाहर नहीं जाने देंगे। इसमें जो हमारा रूल है वो ये है कि अगर snake किसी भी दीवार के साथ टकराएगा तो वो दूसरी साइड से नज़र आना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि अगर वो अपने राइट वॉल से टकराता है या सीधे हाथ की दीवार से टकराता है तो वो उल्टे हाथ की दीवार से अपेयर हो जाएगा, यानी कि नज़र आना स्टार्ट हो जाएगा। तो एक साइड से वो एग्जिट करेगा, बाहर निकलेगा और दूसरे स्क्रीन साइड से वो वापस स्क्रीन में आ जाएगा। तो कुछ ये टारगेट है हमारा। आप देख रहे हैं कि जैसे ही ये एक वॉल से टकराता है तो ये दूसरी साइड वाली वॉल से वापस स्क्रीन के अंदर आ जाता है। तो आए चले देखें कोड के अंदर कि हम इसको कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे गिट चेकआउट डॉट और उसके बाद हम करेंगे गिट चेकआउट स्टेप फाइव। अब इसके अंदर हमारा पिछला जो कोड है वो तो वैसा का वैसा ही है, लेकिन यहाँ पर कुछ नया कोड ऐड हुआ है, ठीक है। और यही वो सारी चीज़ है, यही वो लॉजिक है जो कि हमें इस गेम के अंदर मज़ीद ऐड करनी है। और आप देखेंगे ये कोई बहुत ज़्यादा लाइन ऑफ कोड नहीं है, एक छोटी सी चीज़ है जो कि हमें यहाँ पे करनी पड़ेगी। तो अब देखते हैं कि ये असल में है क्या। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया कि अगर वो एक दीवार से टकराए और दूसरी दीवार से एंटर हो जाए वापस, तो उसको करने के लिए हमें हर दीवार के लिए एक केस रखना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लेफ़्ट बाउंड्री की। तो आप देख रहे हैं कि लेफ़्ट बाउंड्री को टकराने का जो हमारे पास केस है वो कब आएगा? वो तभी आ सकता है कि जब हमारा जो प्लेयर है वो लेफ़्ट बाउंड्री से बाहर निकल जाए। अब आपको पता है कि हमारा जो canvas है, जो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, कि वो ज़ीरो ज़ीरो से स्टार्ट होता है। अगर किसी भी वजह से मेरे प्लेयर पोजीशन की जो एक्स वैल्यू है वो ज़ीरो से कम हो जाती है, ठीक है, क्योंकि अगर हम अपने गेम लूप में जाएं तो आप देखें कि यहाँ प्लेयर पोजीशन एक्स के अंदर एक्स वेलोसिटी ऐड होती जाती है और जब हम लेफ़्ट की दबाते हैं तो हमारे पास माइनस वन ऐड होता रहता है। तो इसका मतलब है कि टेन गेम लूप्स के बाद उसकी वैल्यू या तो ज़ीरो हो जाएगी या तो माइनस वन हो जाएगी और उसके बाद मज़ीद कम होती रहेगी। लेकिन अगर वो माइनस वन हो जाए तो इसका मतलब अब तो वो हमारे स्क्रीन पे ही नहीं रहा। तो उसी केस को हमने हैंडल करने के लिए लिखा है कि अगर प्लेयर पोजीशन एक्स ज़ीरो से कम हो जाए, यानी कि वो माइनस में हो जाए, तो हम प्लेयर पोजीशन एक्स को टाइल्स काउंट माइनस वन कर देंगे, ठीक है। टाइल्स काउंट माइनस वन का मैंने आपको केस बता दिया था कि हम ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं और हमारे पास बीस टाइल्स हैं जो कि आपने यहाँ पे देखा है कि हमारे पास टाइल्स काउंट 20 है। तो अगर हम ज़ीरो से शुरू कर रहे हैं और हमें आखिरी वाले टाइल पे प्लेस करना है snake को, तो हम 19 इस्तेमाल करेंगे। तो वही हमने यहाँ लिखा हुआ है कि अगर प्लेयर पोजीशन एक्स जो है वो ज़ीरो से कम हो जाए, या आप ये बोल रहे हैं कि वो लेफ़्ट वाली दीवार से टकरा रहा है, तो उसे राइट वाली दीवार पे हम प्लेस कर रहे हैं। तो हम प्लेयर पोजीशन की एक्स को कहते हैं टाइल्स काउंट माइनस वन, जिसका मतलब है 19। तो अब जब ये आगे पहुंचेगा तो प्लेयर पोजीशन एक्स होगी 19 और 19 मल्टीप्लाई बाय टाइल्स काउंट, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम राइट दीवार की बात करें तो वो कैसे होगा? वो ऐसे ही होगा कि अगर प्लेयर पोजीशन एक्स जो है वो बढ़ जाए टाइल्स काउंट माइनस वन के, यानी कि अब प्लेयर आगे जाता जा रहा है और अब वो बिल्कुल दीवार वाले पॉइंट पे आ गया है जो कि होता है 19। लेकिन अगर 19 से भी ज़्यादा हो जाए यानी कि 20 हो जाए तो हम प्लेयर पोजीशन एक्स को ज़ीरो कर देंगे, तो वो लेफ्ट वाली दीवार से जाके चिपक जाएगा, ठीक है। तो अभी हम इसको सेव करेंगे और पहले ये लेफ्ट और राइट का केस चेक करते हैं। तो अब हम अपने ब्राउज़र पे आ गए हैं, हम इसको रिफ़्रेश करेंगे ताकि हमारे पास लेटेस्ट कोड आ जाए। तो अब हमारे पास लेटेस्ट कोड आ चुका है और हम ये करेंगे कि हम ब्रेक पॉइंट लगाएंगे यहाँ पर और गेम लूप के अंदर हम उसके बाद ब्रेक पॉइंट लगाएंगे। तो सबसे पहले लेफ्ट की का केस देखते हैं। तो जब मैंने लेफ्ट की दबाई तो ये यहाँ पर आया और इसने एक्स वेलोसिटी को माइनस वन कर दिया, ठीक है। अब जब जब गेम लूप चलेगा तब तब ये वैल्यू चेंज होती रहेगी और ये लेफ्ट पे मूव होता रहेगा। तो अब ये यहाँ पर पहुँचा, एक्स वेलोसिटी माइनस वन है, अभी इसकी वैल्यू टेन है तो ये हो जाएगी नाइन। और अब हम अगर प्ले दबा दें तो आप देखें ये पीछे चला गया। इसी तरीके से एक्स वेलोसिटी माइनस वन है तो अब ये क्या हो जाएगी, एट हो जाएगी। तो हम स्टेप ओवर करें तो अब ये एट हो गई है और अब एट ही इस्तेमाल होगी आगे गेम लूप में। तो अब हम आगे बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे जब तक ये आखिरी पॉइंट पे ना पहुंच जाए। अब ये आखिरी पॉइंट है, इससे अगर ये मज़ीद लेफ्ट पे जाता है तो हमें इस snake को यहाँ से गायब करके इस जगह पे प्लेस करना था जिसका हमने कोड लिखा है। तो अभी लास्ट टाइम जो गेम लूप चला था उसमें ये ज़ीरो पोजीशन पे आ गया। अब जो गेम लूप चलने जा रहा है उसमें एक्स वेलोसिटी है माइनस वन और प्लेयर पोजीशन क्या है, ज़ीरो। तो अगर मैं इसको स्टेप ओवर करूं तो अब प्लेयर पोजीशन एक्स क्या हो गई, माइनस वन। और यही वो केस है जो हमें हैंडल करना था। तो अगर हम आगे चलें तो आप देखें ये इस केस के अंदर आ रहा है जिसमें प्लेयर पोजीशन एक्स है लेस देन ज़ीरो। तो इस केस के अंदर हम प्लेयर पोजीशन एक्स को क्या करना चाहेंगे, हम इसको करना चाहेंगे 19, क्योंकि ये लास्ट बॉक्स सीधे हाथ वाली दीवार के साथ जो है वो 19 होता है। तो हम आगे बढ़े और ये टाइल्स काउंट था 20, माइनस वन किया और प्लेयर पोजीशन क्या हो गई 19। अब अगर मैं प्ले करूं तो आप देखें ये राइट साइड वाली दीवार पे आ गया। तो यही हमें करना था। अब अगर मैं इसको ब्रेक पॉइंट को हटा दूं तो ये बहुत स्मूथली यही काम बार-बार करता रहेगा, क्योंकि जब भी वो लेफ्ट दीवार से पीछे जा रहा है तो हम उसे राइट दीवार के साथ प्लेस कर रहे हैं। अब सीधे हाथ वाली जो दीवार है उसका केस देखते हैं। तो मैं जाकर यहाँ पे की प्रेस करता हूँ राइट, और अब हम गेम लूप के अंदर जाकर ब्रेक पॉइंट लगा देंगे। तो आप देखें कि एक्स वेलोसिटी क्या है, प्लस वन है और ये है टेन, तो ये हर दफ़ा आगे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा जब तक कि ये कोने पे ना पहुंच जाए। इस पॉइंट पे प्लेयर पोजीशन एक्स क्या है, नाइनटीन, जैसा कि हम जानते हैं कि ज़ीरो से लेकर नाइनटीन तक होते हैं टाइल्स। तो एक्स वेलोसिटी वन है, तो अब ये बढ़ के क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। ट्वेंटी हो जाएगा तो ये आगे चलेगा और अब ये इस केस में आ जाएगा जबकि प्लेयर पोजीशन एक्स की वैल्यू ट्वेंटी है और ये बड़ी है टाइल्स काउंट माइनस वन से, ठीक है। टाइल्स काउंट माइनस वन नाइनटीन होता है। इस केस के अंदर हम प्लेयर पोजीशन एक्स को ज़ीरो कर देंगे ताकि वो यहाँ से गायब होकर यहाँ से अपीयर हो जाए, ठीक है। तो अगर हम इसको प्ले करें तो आप देखें अब ये ज़ीरो पे चला गया। सेम केस हमारे पास जो है वो y का भी है। अगर y हमारे पास माइनस वन हो जाता है, यानी कि ज़ीरो से छोटा हो जाता है, तो हम उसको नीचे वाली वॉल से अपीयर करवा देते हैं टाइल्स काउंट माइनस वन के थ्रू, सही है। तो जब जब ये ज़ीरो से कम हो रहा है हम इसको नाइनटीन पे प्लेस कर देते हैं। इसी तरीके से जब जब ये नाइनटीन से बड़ा हो जाता है तब तब हम इसको ज़ीरो पे प्लेस कर देते हैं। तो अब हमने ये स्टेप प्रॉपरली कर लिया है, क्योंकि अब हमारा snake कभी भी स्क्रीन से बाहर नहीं जाता। हम किसी भी डायरेक्शन में मूव हो जाएं वो हमेशा स्क्रीन पर रहता है, क्योंकि चारों दीवारों का जो केस है वो हमने लिख लिया है। तो इस वीडियो को हम यहीं तक रखेंगे। अगली वीडियो के अंदर हम ये देखेंगे कि snake और एप्पल का टकराव कैसे होता है, क्योंकि जब जब snake एप्पल को खाता है तो एप्पल किसी नई जगह पे प्लेस हो जाता है। तो अगली वीडियो के अंदर हम यही करेंगे। अगली वीडियो में मिलते हैं आपसे।
अगर आपको ये वीडियो और ये सीरीज़ अच्छी लगी और आपने इससे कुछ सीखा तो ज़रूर इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो सीरीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा लोग HTML, javascript और ये html5 canvas का गेम सीख सकें। Thank you.